Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. दोस्तों, हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं RRB के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आए हैं इकोनॉमिक्स के। दोस्तों क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं 101 की, जिसमें बात कर रहे हैं हम लोग अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का उद्देश्य है बी राष्ट्रीय आय का बढ़ना। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का उद्देश्य राष्ट्रीय आय में वृद्धि करना है। क्वेश्चन 102, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर हैं कौन है? आपको बताना नाम, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका। प्रश्नकाल में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर डी सुब्बाराम थे। वर्तमान में यह पद रघुराम राजन के पास है। उल्लेखनीय है कि सुब्बाराम ने वर्ष 2008 में वी आई वी रेड्डी के बाद गवर्नर के पद ग्रहण किया था। क्वेश्चन 1031, कदम भारत के एक समृद्धशाली देश हैं जिसमें गरीब लोग निवास करते हैं का तात्पर्य है डी देश के मूल्यवान विस्तृत संसाधन संसाधन लेकिन उनका उचित प्रकार के दोहन नहीं हुआ। भारत एक समृद्धशाली देश है जिसमें गरीब लोग निवास करते हैं का तात्पर्य है देश के मूल्यवान विस्तृत संसाधन हैं लेकिन इसका उनका उचित प्रकार का से दोहन नहीं हुआ है। भारत का सबसे बड़ा बड़ा नियोक्ता संस्थान कौन है? सी रेलवे। रेलवे भारत का सबसे बड़ा नियोक्ता संस्थान है। किसको अर्थव्यवस्था का पितामह कहा जाता है? सी एडम स्मिथ। अर्थव्यवस्था का पितामह एडम स्मिथ को कहा जाता है। इनका जन्म वर्ष 1723 में स्कॉटलैंड में हुआ था तथा मृत्यु वर्ष 1790 में हुई थी। यह अपनी किताब वेल्थ ऑफ नेशन 1776 के कारण प्रसिद्ध हुए। किस अर्थशास्त्री ने राष्ट्रीय आय पर पुरोगामी कार्य किया है? D V K R V Rao. Doctor V K R V Rao ने वर्ष 1925 से उन्नीस सौ उनतीस तक की अवधि के लिए छिहत्तर रुपये प्रति व्यक्ति वार्षिक आय बताई। डॉक्टर राव ने अपनी गणना प्रणाली के उत्पाद उत्पाद विधि एवं आय विधि के सम्मिश्रण का प्रयोग किया। इसलिए स्वतंत्रता पूर्व काल में उपलब्ध आंकड़ों की विश्वसनीयता को ध्यान रखते हुए डॉक्टर आर का अनुमान सबसे विश्वसनीय माना गया। क्वेश्चन नंबर 107, बिरला उद्योग समूह के किस बिरला की संतानहीन विधवा ने पाँच हज़ार करोड़ रुपए का व्यापार अपने chartered accountant R S Lodha को देने की वसीयत की थी? A M P Birla. Birla उद्योग समूह के एम पी बिरला को संतानहीन विधवा ने पाँच हज़ार करोड़ रुपए का व्यापार अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट आर एस लोढ़ा को देने की वसीयत की थी। संतुलन कीमत वह कीमत है जिसमें कि डी पूर्ति और मांग सम होती है। बाजार में सौदा करने वाली दो पार्टियां होती हैं, क्रेता और विक्रेता। क्रेताओं की मांग का नियम अनुसार नियम लागू होता है, जब जिसके अनुसार कीमत बढ़ने पर मांग कम हो जाती है और कीमत कम होने पर मांग बढ़ जाती है। विक्रेता की पूर्ति का नियम लागू होता है जिसके अनुसार कीमत बढ़ने पर पूर्ति में वृद्धि होती है और कीमत कम होने पर वस्तु की कीमत पूर्ति कम हो जाती है। इस प्रकार मांग व पूर्ति दो विरोधी शक्तियां हैं जो एक दूसरे के विपरीत चलती हैं। जहां एक दूसरे के बराबर होंगी वहीं कीमत निर्धारित होती है और उस कीमत को संतुलन कीमत कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 109, यदि आपूर्ति के बिना बदले मांग बढ़ जाए तो मूल्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ए बढ़ेगा। मांग और आपूर्ति के चार मूलभूत नियम हैं। यदि मांग बढ़ती है तो आपूर्ति अपरिवर्तित है तो यह एक उच्च साम्य कीमत का कारक होगा, कमी या शॉर्टेज की स्थिति। यदि मांग घटती है तो आपूर्ति अपरिवर्तित है तो निम्न साम्य कीमत होगी, अधिशेष की स्थिति। यदि मांग अपरिवर्तित है और आपूर्ति बढ़ती है तो निम्न साय कीमत होगी, अधिशेष की स्थिति। और यदि मांग अपरिवर्तित है और आपूर्ति घटती है तो उच्च साम्य की कीमत होगी, यानी कमी या शॉर्टेज स्थिति। Question number one zero one, one zero one ten यानी एक सौ दस, तीन भारतीय प्रबंधन संस्थान किस कारण चर्चा में थे? उत्तर नंबर सी, एमबीए की एमबीए की फीस पर विवाद। क्वेश्चन नंबर व्याख्या प्रश्नकाल में एमबीए की फीस पर विवाद के कारण तीन भारतीय प्रबंधन संस्थान में चर्चा में थे। ट्रिपल वन, क्लोएड इकोनॉमिक्स से तात्पर्य पर अर्थव्यवस्था से है जिसमें डी आयात तथा निर्यात नहीं होते हैं। क्लोइड इकोनॉमिक बंद अर्थव्यवस्था से तात्पर्य यह है कि उस अर्थव्यवस्था में से जिसका आयात तथा निर्यात नहीं होता है। वन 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 टू, पूंजीवाद में के गढ़ में से पूंजीवाद को उड़ा देने वाले बाहर को खोज निकालने का दावा मार्क्स ने किस संदर्भ में किया था? डी श्रमिकों की दुर्दशा। पूंजीवाद के गढ़ में से पूंजीवाद को उड़ा देने वाले बाहर को खोज निकालने का दावा मार्क्स ने पूंजीवाद के अंतर्निहित विरोधाभास के संदर्भ में किया था। वॉल स्ट्रीट किसके लिए प्रसिद्ध है? ए यहाँ न्यूयॉर्क का स्टॉक एक्सचेंज स्थित है। वॉल स्ट्रीट में न्यूयॉर्क का स्टॉक एक्सचेंज होने के कारण प्रसिद्ध है। स्टॉक एक्सचेंज बाजार में कौन सी स्ट्रीट प्रसिद्धि है? C Wall Street New York. BMW एक कंपनी है या किस देश की है? D Germany. BMW जिसका नाम है बेरेशिस मॉडर्न फ्रीयर की स्थापना वर्ष 1916 में जर्मनी ने की थी। डॉक्टर अमर्त्य सेन जिन्होंने उन्नीस सौ अट्ठासी में अठानवे में अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था, आर्थिक विकास के लिए कल्याण अर्थव्यवस्था दृष्टिकोण के तीव्र समर्थक थे। Royal Swedish Academy of Science ने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में डॉक्टर अमर्त्य सेन को यह पुरस्कार कल्याणकारी अर्थशास्त्र में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए दिया। एकेडमी की विज्ञप्ति के अनुसार इस क्षेत्र के में उनके योगदान के परिणामस्वरूप अकाल एवं निर्धनता से जुड़े आर्थिक तंत्र को समझाने समझने की सहायता मिली।
विश्व बैंक के वर्तमान अध्यक्ष जेम्स डी वोल्फेसन किस देश के नागरिक हैं? ए संयुक्त राज्य America. James V D Wolfensohn ने वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में में लेविस थॉमसन प्रेस्टन की जगह विश्व बैंक अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया था। ये संयुक्त राज्य अमेरिका के नागरिक हैं। विश्व बैंक के वर्तमान अध्यक्ष जिम योंग किम जुलाई 2012 से हैं। इंदिरा कृष्णमूर्ति नूई किस प्रसिद्ध कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं? ए पेप्सिको। इंदिरा कृष्णमूर्ति नूई पेप्सिको के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ वर्ष 2007 में बनाई गई और इनका जन्म 28 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे को 1955 को चेन्नई, तमिलनाडु में हुआ था। ये पेप्सिको की पांचवी सीईओ हैं। आईएमएफ के अनुसार 2008 में किस के लिए भारत में प्रायोजित विकास दर कितनी है? डी सात दशमलव नौ प्रतिशत। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार वर्ष 2008 के लिए भारत में आयोजित प्रायोजित वृद्धि दर सात दशमलव नौ प्रतिशत अनुमानित की गई। इसके अनुसार वर्ष 2014, 15 एवं 2019 में भारत की प्रायोजित विकास दर क्रमशः पाँच दशमलव चार से छः दशमलव चार एवं छः दशमलव आठ प्रतिशत होगी। सार्क की स्थापना कब हुई थी? डी उन्नीस सौ पचासी में। व्याख्या, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ सार्क की स्थापना 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी हुई थी और इसके सात संस्थापक सदस्य हैं श्रीलंका, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और बांग्लादेश। अफगानिस्तान 2007 में इसका सदस्य बना था। निम्न में से एक को छोड़कर अन्य सार्क के सदस्य हैं, वह कौन है? डी म्यांमार। तेल निर्यात करने वाले देशों में एक व्यापारिक संस्था बनाई गई है जो तेल जो जानी जाती है B O P E C. Petroleum निर्यातक देशों का संगठन organisation of the petroleum exchange country O P C वर्ष 1960 में बगदाद में संस्थापित किया गया। इसका मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है। इसका उद्देश्य खनिज तेल के उत्पादन व इसकी कीमत को नियंत्रित करके पेट्रोलियम निर्यात करने वाले राष्ट्र के हितों के का उन्नयन करना है। ओपीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ए वियना। केयर्न इंडिया का को इनमें से किसके उत्पादन के लिए जाना जाता है? बी सूचना प्रौद्योगिकी संबंधी उत्पाद। केयर्न इंडिया के खनिज तेल गैस खनिज गैस तेल के उत्पादन के लिए जाना जाता है या क्रेयन अर्जनी एनर्जी का एक भारतीय अनुषंगी कंपनी है। बी मनीला। एशियाई देशों का में सर्वाधिक आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करने हेतु संयुक्त राष्ट्र संघ संयुक्त राष्ट्र के एशिया एवं सुदूर पूर्व आर्थिक आयोग की सिफारिश पर इस बैंक की स्थापना दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में फिलीपींस की राजधानी मनीला में की गई। इस बैंक की स्थापना का उद्देश्य जरूरतमंद एशियाई देशों को रियायती दरों पर शीघ्रकालिक ऋण उपलब्ध कराना है।
विनियोजन का कानून सरकार को पैसे निकालने की अनुमति देता है। बी भारत की सहमति निधि से। बजट प्रस्तावों में आम चर्चा और अनुदान मांगों पर मतदान होने के बाद सरकार द्वारा विनियोजन विधेयक पेश किया जाता है। विनियोजन विधेयक का आशय सरकार को भारत की समकहती संचित निधि से व्यय करने का अधिकार प्रदान करता है। इस विधेयक को पारित करने की प्रक्रिया भी वही है जो अन्य धनराशि से संबंधित विधेयकों के लिए अपनाई जाती है। A B C D E के नाम से अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन मई 2003 में बेंगलोर में संपन्न हुआ था। यह सम्मेलन संबंधित है किससे? सी विश्व बैंक से। प्रश्नकाल में विकास अर्थव्यवस्था पर विश्व बैंक का वार्षिक सम्मेलन annual bank conference on development economics A B C D E मई 2003 में बेंगलुरु में संपन्न हुआ है। जून 2014 में यह संपन्न सम्मेलन वाशिंगटन डीसी में प्रस्तावित है। क्वेश्चन वन ट्वेंटी में आपको बताना है कि थर्ड वर्ल्ड शब्द निम्नलिखित में किसके संदर्भ में किया जाता है? थर्ड वर्ल्ड तो क्या होगा राइट आंसर? विकासशील देश। तो तीसरी दुनिया के देश उन देशों को कहा जाता है जो कभी, जो अभी विकास की अवस्था में गुजर रहे हैं। तीसरी दुनिया से तात्पर्य है बी अविकसित और विकासशील देश। क्वेश्चन नंबर हम लोग आ चुके हैं वन थर्टी पर दोस्तों। वन थर्टी क्वेश्चन पूछ रहा है कि पिछले दस सालों में के दौरान किस देश को हिंदुस्तान का सबसे बड़ा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी एफडीआई का रहा? ए यूएसए। अप्रैल 2000 के से फरवरी 2014 तक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश भारत में आने वाले अग्रणी चार देश इस प्रकार से हैं: मॉरिशस, फिर सिंगापुर, फिर यूके एंड फिर जापान। व्यावसायिक बैंक सामान्यतः ब्याज नहीं देते हैं। बी चालू जमा खाते पर, चालू खाता जिसमें जमाकर्ता अपनी जमा राशि से जब चाहे तब तब बैंक से धन निकाल सकता है, पर निकासी पर कोई रोक नहीं होती है। इस पर बैंक कोई ब्याज नहीं देता है। एक सौ बत्तीस सार्वजनिक ब्याज निधि जमाओं में से वर्तमान ब्याज दर क्या है? सी आठ प्रतिशत। सार्वजनिक भविष्य निधि जमाओं में वर्तमान ब्याज दर आठ दशमलव छः प्रतिशत रही। जनवरी 2014 से पीएफ जमाओं पर ब्याज दर आठ दशमलव पचहत्तर प्रतिशत निर्धारित की गई। कुल पूर्ति की तुलना में मांग में अत्यधिक वृद्धि के परिणामस्वरूप मूल्य के समानता स्तर में स्थिर वृद्धि को कहते हैं। ए मांग पुष्प स्फीति। जब अर्थव्यवस्था में प्रचलित बाजार की कीमतों पर वस्तुओं तथा सेवाओं की कुल मांग वस्तु बाजार में इसकी कुल उपलब्ध पूर्ति की तुलना में अधिक होती है तो समान कीमतें स्तर बढ़ने लगता है, जिसे मांग जन्य स्फीति या मांग अधिक स्फीति कहते हैं। मुद्रा है सी सभी संपत्तियों संपत्तियों में सर्वाधिक तरल।
व्याख्या की बात करते हैं तो मुद्रा एक एक विशेषता होती है जिसे हम तरलता कहते हैं। कोई भी वस्तु बिना किसी हानि के यदि नगद रूप या मुद्रा में परिवर्तित की जा सके तो इसे हम पूर्ण तरल वस्तु कहेंगे। क्योंकि मुद्रा तो नगद रूप में है ही, इसलिए हम हमें इसे हमें सबसे अधिक तरल संपत्ति कहेंगे। भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली सब कब से शुरू हुई है? ए अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन में। एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को भारत में दशमलव टंकण प्रणाली या दशमलव कॉइनेज सिस्टम को अपनाया गया। मुद्रास्फीति डैश से परिकलित होती है। सी थोक मूल्य सूची। थोक मूल्य सूचकांक मुद्रा की क्रय शक्ति में थोक स्तर होने पर होने वाले परिवर्तनों की माप करता है। अतः यह उद्योगपतियों या व्यापारियों तथा संपूर्ण अर्थव्यवस्था के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। मुद्रास्फीति में कौन लाभान्वित होता है? बी देनदार। जब वस्तुओं का मूल्य बढ़ रहा है तो मुद्रा का मूल्य घट रहा हो तो उस स्थिति में मुद्रास्फीति की संज्ञा दी जाती है। मुद्रास्फीति की स्थिति में ऋणी दानेदार देनदार लाभान्वित होता है। मुद्रास्फीति के विभिन्न वर्गों का प्रभाव। उत्पादक लाभ, उपभोक्ता हानि, श्रमिक लाभ, वेतनभोगी हानि, ऋणी लाभ, किराएदार लाभ, ऋणदाता हानि, आयात बढ़ेगा, निर्यात घटेगा। राजकोषीय नीति संबंध है। बी लोक राजस्व एवं व्यय से। राजकोषीय नीति लोक राजस्व एवं व्यय से संबंधित है। इसके तहत ब्याज एवं सार्वजनिक व्यय को शामिल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी नाइन पे आ गए दोस्तों। वन थर्टी नाइन क्वेश्चन आपको बताना है कि केंद्र सरकार में निम्न से कौन से करों में राज्य सरकार की भागीदारी नहीं होती है? बी कस्टम ड्यूटी। सीमा शुल्क ऐसा शुल्क या कर है जो आयातित वस्तुओं अथवा देश में देश से निर्यातित वस्तुओं पर लगाया जाता है। आयात की आ जाने वाली वस्तुओं पर लगे शुल्क को आयात शुल्क एवं निर्यात की जाने वाली वस्तुओं पर लगे शुल्क को निर्यात शुल्क कहते हैं। केंद्र सरकार इस पर बंटवारा नहीं करती है। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी, राजस्व खाते में संघ सरकार की व्यय करने की सबसे बड़ी मद कौन सी है? बी ब्याज भुगतान। प्रश्नकाल में के समय ब्याज भुगतान संघ सरकार की व्यय की सबसे बड़ी मद थी। वर्तमान में बजट 2014 से 15 सौ पैसे में से 20 पैसे ब्याज भुगतान पर खर्च किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी वन, आर्थिक सहायता सब्सिडीज का अभिप्राय क्या है? डी कोई माल एवं सेवाओं को खरीदे बिना ही व्यवसाय उपक्रमों का सरकार द्वारा भुगतान। किसी वस्तु या सेवा पर को उसके उत्पादन लागत मूल्य या आर्थिक लागत मूल्य से क्रम पर आपूर्ति करने के लिए दोनों के अंतर को पूरा करने के लिए सरकार द्वारा जो व्यय किया जाता है उसे सब्सिडी कहते हैं। अर्थात सब्सिडी इक्वल टू लागत माइनस मूल्य, जिस पर वस्तु या सेवा लोगों को दी जाती है।
क्वेश्चन वन फोर्टी टू, काले धन के उन्मूलन के लिए सुझाव देने हेतु निम्नलिखित में से कौन सा आयोग की नियुक्ति की गई है? बी चेल्लिया आयोग। वर्ष उन्नीस सौ सत्तर में के एन वांचू कमेटी ने काली मुद्रा को बाहर निकालने तथा कर वंचन के द्वारा पुनः न बढ़ने के संबंध में सुझाव दिया। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में चेल्लिया कमेटी ने कर चोरी करने के लिए करदाताओं की पहचान हेतु स्थायी खाता संख्या के स्थान पर टैन प्रारंभ किया। काला धन है सी बेहिसाब धन। अवैधानिक ढंग से अर्जित किया गया और अघोषित बेहिसाब धन ही काला धन कहलाता है। काला धन अर्थव्यवस्था में एक समांतर अर्थव्यवस्था का सृजन करता है। निम्नलिखित में से कौन सा अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है? डी विक्रय कर। प्रत्यक्ष कर वह कर है जो किसी व्यक्ति पर लगाया गया लगाया जाए वही उस कर के भार को वहन कर सके। आयकर, निगम कर, मृत्यु कर, उपहार कर, आस्ति कर और संपत्ति कर एवं व्यय कर प्रत्यक्ष कर के उदाहरण हैं। सेनवेट का संबंध किससे है? सी उत्पाद शुल्क से। वर्तमान में भारत में मूल्यानुसार उत्पाद शुल्क लगता है। 2000 से 2001 के बजट में उत्पाद शुल्क ही एकल दर की को सर्व सैनवेट के नाम से लागू किया जा गया है। क्वेश्चन वन फोर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? बी आयकर या राज्य सरकार। आयकर प्रत्यक्ष कर है, उसे केंद्र सरकार द्वारा वसूल उसे केंद्र सरकार वसूल करती है, जबकि बिक्री कर राज्य सरकार वसूल करती है। वन फोर्टी सेवन, मूल्यांकन मूल्यांकन की कौन सी इकाई पेपर गोल्ड के नाम से जानी जाती है? आंसर हो जाएगा सी एस डी आर। व्याख्या की बात करते हैं तो विशेष आहरण अधिकार एस डी आर या पेपर गोल्ड I am F के लिए मूल्यांकन इकाई है। जब यू एस ए डॉलर स्वर्ण एवं अन्य प्रमुख मुद्राओं के समक्ष अवमूल्यित हो, हो रहा था, तब भी एस डी आर ने अपने सांकेतिक स्वर्ण मूल्य को बरकरार रखा। इसी वजह से इसे पेपर गोल्ड कहा जाने लगा। भुगतान संतुलन पद संदर्भित करता है। ए आयात तथा निर्यात के मध्य अंतर को। किसी देश का भुगतान शेष या उसकी किसी भी दिए हुए वर्ष में बाहर के देशों से किए गए वस्तुओं एवं सेवाओं के लेन देनों का व्यवस्थित रिकॉर्ड है। यह देश के बाकी दुनिया के साथ आर्थिक संबंधों का सांख्यिक रिकॉर्ड होता है। वन फोर्टी नाइन, विदेश भारत में के विदेशी व्यापार संतुलन का एक मुख्य महत्वपूर्ण लक्षण है। ए यह समानता नकारात्मक होता है। व्यापार खाते में आयात की राशि निर्यात से अधिक होने पर व्यापार संतुलन नकारात्मक होता है, क्योंकि भारत के संदर्भ में प्रायः आयात निर्यात से अधिक होता है, अतः व्यापार संतुलन नकारात्मक होता है। बीपीओ किससे संबंधित है? बी शेष विश्व से किए गए आर्थिक लेन देन से। भुगतान शेष किसी भी देश के का उसके किसी भी दिए हुए वर्ष में बाहर के देशों के लिए किए गए आर्थिक लेन देनों की व्यवस्थित रिकॉर्ड है, अर्थात यह देश के शेष दुनिया के साथ आर्थिक संबंधों की प्रगति तथा आयामों का सांख्यिक रिकॉर्ड होता है। क्वेश्चन नंबर 151 दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में डंपिंग का अर्थ है ए वास्तविक उत्पादन लागत से कम दाम पर माल का निर्यात करना। होन और गोमेज के अनुसार राशि पतन का सबसे सामान्य प्रकार तब स्थाप उपस्थित होता है जब उत्पादन को विदेश में स्वदेशी बाजार से भी कम कीमत पर या उत्पादन लागत से भी कम कीमत पर बेचता है। भारत में वित्तीय वर्ष प्रारंभ होने की तिथि क्या है? ए एक अप्रैल। भारत के वित्तीय वर्ष यानी फाइनेंशियल ईयर या इकोनॉमिक ईयर की शुरुआत 28 मार्च 1950 से हुई। हमारे देश में वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होता है। प्रतिवर्ष भारत में वित्तीय वर्ष प्रारंभ होने की तिथि क्या है? सी एक अप्रैल। We know India better निम्नलिखित में से किस संस्था के वैज्ञानिक विज्ञापन पंक्ति है? डी भारतीय जीवन बीमा यानी L I C. We and India better Bharat Jeevan Bima Nigam L I C के विज्ञापन पंक्ति हैं। दो रुपये और इससे ऊपर के मूल्य वर्ग के भारतीय करेंसी के नोटों पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? सी भारत गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक के। दो रुपये और उससे अधिक ऊपर के मूल्य वर्ग के जो भारत के भारत करेंसी के नोटों पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? आप बताएंगे आंसर गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक के। एक रुपये के नोट पर भारत सरकार के वित्त सचिव का हस्ताक्षर होता है। एक रुपये का नोट है तो उस पर वित्त सचिव का हस्ताक्षर होगा और एक रुपये के नोट का प्रसार आरबीआई के माध्यम से ही होता है। आरबीआई द्वारा दो, पाँच, दस, बीस, पचास, सौ, पाँच सौ, एक हज़ार, पाँच हज़ार और दस हज़ार के नोट पर भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं। सोलह जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर को भारत के राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यादेश निकाला गया था। एक हज़ार, पाँच हज़ार और दस हज़ार के रुपये के नोटों का चलन हटा दिया गया और आरबीआई ने लगभग बाईस वर्ष के पश्चात नौ अक्टूबर दो हज़ार को पुनः एक हज़ार रुपये का नोट जारी किया। सौ रुपये के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? सौ रुपये के नोट पर आरबीआई के गवर्नर का हस्ताक्षर होता है। दस रुपये के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक का। प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? सिंचाई एवं विद्युत परियोजनाओं सहित कृषि का विकास। प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन में शुरू हुई। इस योजना में प्रमुख प्राथमिकता सिंचाई एवं विद्युत परियोजनाओं के सहित कृषि का विकास था।
क्वेश्चन नंबर 159, भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना प्रारंभ हुई थी? बी उन्नीस सौ इक्यावन से बावन ईस्वी में। नॉस्डैक की सूची में स्थान पाने वाले प्रथम भारतीय कंपनी कौन सी थी? डी इन्फोसिस। नॉस्डैक की सूची में स्थान पाने वाले प्रथम भारतीय कंपनी इन्फोसिस टेक्नोलॉजी है। क्वेश्चन नंबर 161, भारत निम्नलिखित में से किसका सही मिलान करना में? तो आंसर हो जाएगा ए। तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, सेंसेक्स और Dollex, New York stock exchange, doctor Jones और डॉ जोन्स और Frankfurt stock exchange mid max. London stock London stock इस मार्केट में स्टॉक मार्केट का इंडेक्स किसे को कहा जाता है? ए फुटसी। लंदन के स्टॉक मार्केट के सूचकांक को फुटसी कहा जाता है, जबकि सेंसेक्स और निफ्टी या बम्बई स्टॉक मार्केट का सूचकांक है। केंद्र सरकार एवं विनिवेश मंत्रालय केंद्र सरकार में विनिवेश मंत्रालय डैश वर्ष में समाप्त किया गया था। सी 2004 में। केंद्र सरकार ने विनिवेश मंत्रालय को वर्ष 2004 में समाप्त करके वित्त मंत्रालय के अंतर्गत कर दिया गया था। केंद्र सरकार द्वारा गठित निवेश आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया? ए रतन टाटा। दिसंबर 2004 में केंद्र सरकार द्वारा गठित निवेश आयोग को अध्यक्ष रतन टाटा को बनाया गया था। निम्नलिखित में से कौन एक नवरत्न पीएसयू नहीं है? डी बैंक ऑफ इंडिया। दिसंबर 2013 के केंद्र सरकार द्वारा 14 उद्योगों को नवरत्न का दर्जा प्रदान किया जा चुका है। दिसंबर 2013 में तक केंद्र सरकार द्वारा 7 उद्योगों को महारत्न दर्जा भी प्रदान किया गया था। SAIL, IOC, NTPC, ONGC, CIL, भेल और गेल। वन सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन दोस्तों, सीमेंट की पैदावार में कौन सा प्रदेश आगे है? A Rajasthan. Indian Bureau of Mines द्वारा प्रकाशित इंडियन मिनरल ईयरबुक 2012 के अनुसार सीमेंट का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है। राज्य उत्पादन 2010 से 11 मिलियन टन में राजस्थान तीस दशमलव बानवे, तमिलनाडु तीस दश, बीस दशमलव तिरसठ, बिहार जीरो दशमलव छिहत्तर। क्वेश्चन वन सिक्सटी वन, भारत में निम्नलिखित में से किस उद्योग में सर्वाधिक श्रम शक्ति कार्यरत है? ए कपड़ा उद्योग। कपड़ा उद्योग देश का संगठित क्षेत्र का एकमात्र सबसे बड़ा उद्योग है जिसमें सबसे अधिक लोगों को रोजगार मिला हुआ है। इसके अंतर्गत सूती, ऊनी, रेशमी और कृत्रिम रेश, रेशों में से बने वस्त्रों का उत्पादन होता है। क्वेश्चन नंबर वन सिक्सटी एट, भारत में सर्वाधिक भारत में अधिकतम क्रम कर्मकार किसमें काम करती है? ए कपड़ा उद्योग। ए जी एम ए आर है क्या? डी इस्तेमाल करने वाली चीज़ों जैसे अंडे, घी वगैरह की क्वालिटी गारंटी और मुहर। ए जी एम मार्क जो वर्ष उन्नीस सौ छियासी से प्रभावी है, एक प्रमाणन संकेत है जो खाद्य इस्तेमाल करने वाली चीज़ों जैसे अंडे, घी वगैरह के लिए प्रयुक्त होता है। उद्योग किस पंचवर्षीय योजना में विकसित हुआ है? ए द्वितीय। द्वितीय पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ में professor P P P professor P C Mahalanobis model पर आधारित है। इस योजना का मूलभूत उद्देश्य देश में औद्योगिकरण की प्रक्रिया प्रारंभ करना है, जिसका जिससे भारतीय अर्थव्यवस्था की सुदृढ़ आधार एवं पर स्वकीर्ण विकास किया जा सके। निम्नलिखित में कौन सा भारत के आर्थिक नियोजन का उद्देश्य नहीं है? ए जनसंख्या वृद्धि। भारत एक विशाल जनसंख्या वाला देश है, अतः जनसंख्या वृद्धि भारत के आर्थिक नियोजन का उद्देश्य नहीं है, क्योंकि जबकि शेष तीनों का विकल्प आर्थिक नियोजन के उद्देश्यों में शामिल है। गोल्डन हैंड शेक निम्नलिखित संबंधित है किससे? सी कर्मचारियों की स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में औद्योगिक नीति के सरकार में सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को अधिक कर्मचारियों के भार से मुक्त करने के लिए प्रोत्साहन युक्त एक स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना प्रारंभ की। इसे गोल्डन हैज हैंड शेक के नाम से दिया गया। नई आर्थिक नीति किससे संबंधित है? डी ये सभी उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। वैश्वीकरण, उदारीकरण, निजीकरण, बाजरी और बाजारीकरण। कौन सी योजना की अवधि लंबी है? जनता सरकार ने पांचवी योजना के एक वर्ष पूर्व समाप्त कर एक अप्रैल उन्नीस सौ अठहत्तर में छठी योजना शुरू की, किंतु वर्ष उन्नीस सौ अस्सी में सरकार द्वारा तैयार की गई छठी योजना का समाप्त कर एक नई छठी योजना प्रारंभ की गई। इसकी अवधि वर्ष उन्नीस सौ अस्सी से पचासी के मध्य रखी गई। क्वेश्चन वन सेवेंटी फाइव, भारत में योजना अवकाश हुआ था। बी उन्नीस सौ छाछठ के अकाल के बाद। वर्ष उन्नीस सौ छाछठ के अकाल के बाद भारत सरकार ने तीन वर्षों का योजना अवकाश घोषित किया था। यह योजना अवकाश तीन वर्षों का था। भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने के लिए जिम्मेदार किस जिम्मेदारी किसकी है? सी योजना आयोग की। भारत में पंचवर्षीय योजना आयोग बनाने के लिए जिम्मेदार योजना आयोग की है। योजना आयोग एक संविधानोत्तर निकाय है जिसका पदीन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य था डी सिंचाई एवं विद्युत परियोजनाओं के सहित कृषि का विकास। भारत में आर्थिक नियोजन की चर्चा सर्वप्रथम सर एम विश्वेश्वरैया ने वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में प्रकाशित पुस्तक इकोनॉमी फॉर इंडिया में की थी। भारत में पंचवर्षीय योजनाओं को बनाने की जिम्मेदारी का योजना आयोग की है।
प्रथम पंचवर्षीय योजना की अवधि वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन थी। यह हैरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी। इसका मुख्य लक्ष्य सिंचाई एवं विद्युत परियोजनाओं को सहित कृषि पर विकास था। जर्मनी की मुद्रा का नाम क्या है? डी मार्क। जर्मनी की मुद्रा का नाम ड्यूस मार्क है। जापान की मुद्रा का नाम येन और अमेरिका की मुद्रा का नाम डॉलर तथा दक्षिणी अमेरिका के अधिकांश देशों की मुद्रा पैसे है। वर्तमान में जर्मनी ने यूरोपीय संघ की एकल मुद्रा यूरो का चलन में किया था। बी रुपया। कुछ dollar America, Guyana, Canberra, Suva, Wellington, रुपया Bharat, pound Great Britain. Question number one eighty, Bharat सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी वृद्धि दर का कितना प्रतिशत लाने की ओर प्रयासरत है? बी सात से आठ प्रतिशत। भारत सकल घरेलू उत्पाद का आठ प्रतिशत दर लाने की ओर प्रयासरत है, जबकि 2004 से पाँच के के में दर छः दशमलव नौ प्रतिशत है। दो हज़ार तीन से चार में जीडीपी वृद्धि दर आठ दशमलव पाँच प्रतिशत है। क्वेश्चन नंबर वन एट्टी वन, घरेलू उत्पाद एवं राष्ट्रीय उत्पाद के बीच का अंतर किसी देश किसी ऐसे देश के लिए महत्वपूर्ण है जहां डी किसी देश के किसी देश के एक निश्चित समय अवधि में प्राय एक वर्ष में देश की घरेलू सीमा के भीतर हुए कुल अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं का उत्पादन चाहे देश के निवासियों द्वारा ही हो या विदेशी नागरिकों द्वारा सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है। परंतु जब उत्पादन देश के निवासियों द्वारा ही हो, चाहे वह देश की सीमा से बाहर हो या अंदर हो, या तो इसे हम सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। जीडीपी एवं जीएनपी के अंतर केवल विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय से है। निम्नलिखित में कौन सा सकल सीधा राष्ट्रीय सीधा सकल राष्ट्रीय उत्पाद को बढ़ाएगा? ए विनिवेश में वृद्धि। सकल राष्ट्रीय उत्पाद जीएनपी किसी वर्ष के दौरान निवासी उत्पादक इकाइयों द्वारा आर्थिक एवं घरेलू सीमा के भीतर तथा बाहर मूल्यवर्धन का योग है। दिए गए विकल्पों में का विकल्प उत्तर ए होगा। क्वेश्चन वन एट्टी थ्री, कौन सा बैंक किसानों को दीर्घ अवधि का ऋण देता है? बी भूमि विकास बैंक। भूमि विकास बैंक किसानों को दीर्घ अवधि का ऋण देता है या अवधि समानता नौ से पंद्रह वर्षों तक होती है। क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी फोर, कौन सा राष्ट्रीय आय का भाग नहीं है? सी राष्ट्रीय ऋण और ब्याज। आय गणना वर्ष उत्पादित वस्तुएं। राष्ट्रीय आय में जो निम्न को शामिल किया जाता है, आय गणना वर्ष में उत्पादित सेवाएं या वस्तुएं, स्वयं उपभोग के लिए किया गया उत्पादन, ब्रोकर्स कमीशन, सैनिक व सुरक्षा सेवाएं, लाभांश, किराया, मजदूरी व वेतन, विदेशी तकनीक और विशेषज्ञ।
का वेतन, संसद सदस्य का दिया गया वेतन व भत्ता और भविष्य निधि में कोष के मालिकों का अंश। जीएनपी और एनएनपी के मध्य अंतर क्या है? ए पूंजी अधिमयन के समान। जब सकल राष्ट्रीय उत्पाद जीएनपी में से पूंजी अधिमयन को निकाल दिया जाता है तो शेष मौद्रिक मूल्य को शुद्ध उत्पाद कहा जाता है, जिसको बोलते हैं एनएनपी यानी जीएनपी डिप्रिसिएशन। समृद्धि को सबसे अच्छा मापदंड क्या है? बी औसत प्रति व्यक्ति आय। औसत प्रति व्यक्ति आय समृद्धि का सबसे अच्छा मापदंड है। निम्नलिखित में से कौन सा आर्थिक विकास के लिए प्रत्यक्ष रूप में महत्वपूर्ण नहीं है? सी मुद्रा की मात्रा। आर्थिक विकास सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, गुणात्मक एवं परिणात्मक परिवर्तनों से संबंधित है। आर्थिक विकास से प्रत्यक्ष रूप से निम्न संबंधित है: बचत दर, संसाधनों का उपयोग और मूल्य में स्थिरता। क्वेश्चन वन सिक्स एटी एट, जैसे ही कोई अर्थव्यवस्था विकसित होती है, ए राष्ट्रीय उत्पाद में कृषि का हिस्सा गिर जाता है, यानी अर्थव्यवस्था में विकसित होने वाले प्राथमिक क्षेत्र कृषि क्षेत्र का हिस्सा गिरता है, जबकि सेवा क्षेत्र का हिस्सा बढ़ जाता है। जीडीपी किस क्षेत्र से सबसे अधिक होती है? वन एटी नाइन डी इनमें से कोई नहीं। वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह में सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का सर्वाधिक हिस्सा सेवा क्षेत्र से उनसठ प्रतिशत है, जबकि उद्योग क्षेत्र से सत्ताईस प्रतिशत और कृषि क्षेत्र से तेरह दशमलव नौ प्रतिशत हिस्सा होता है। क्षेत्रवार जीडीपी में दो हज़ार चार से पाँच के मूल स्तरों पर है। कृषि तेरह दशमलव नौ से तेरह दशमलव नौ और उद्योग सत्ताईस दशमलव तीन, छब्बीस दशमलव दो एग्रीकल्चर और सेवा अट्ठावन दशमलव आठ से उनसठ दशमलव नौ। भारत में जीडीपी का सबसे अधिक योगदान किसका है? बी सेवा क्षेत्र का। भारत में राष्ट्रीय आय का सबसे बड़ा भाग निम्न प्रकार निम्न से प्राप्त होता है। बी तृतीयक सेक्टर, यानी भारत में राष्ट्रीय आय का अनुमान केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है, जिसका स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी। राष्ट्रीय आय के लिए अर्थव्यवस्था को मुख्यतः तीन भागों में बांटते हैं। तृतीयक तृतीयक सेक्टर का हिस्सा सर्वाधिक है, जो लगभग उनसठ प्रतिशत है। सी ओ के आकलन के अनुसार उन्नीस सौ अट्ठानवे से निन्यानवे में भारत की प्रति व्यक्ति अनुमानित आय कितनी थी? सी नौ हज़ार नौ सौ साठ रुपये। सी ओ के आकलन के अनुसार उन्नीस सौ तिरानवे से चौरानवे में की कीमतों पर वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से निन्यानवे में भारत के प्रति व्यक्ति आय अनुमानित आय नौ हज़ार सात सौ उनतीस रुपये उनतालीस रुपये थी, जो कि दिए गए विकल्पों में से इस आंकड़े के, के नज़दीक है, अतः यही उत्तर सही माना जाएगा। वर्ष 2004 से 5 के स्तर कीमतों के आधार पर प्रति व्यक्ति आय वर्ष 2013 से 14 में उनतालीस रुपये नौ सौ इकसठ रुपये है, जबकि चालू कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय चौहत्तर हज़ार नौ सौ बीस रुपये है। क्वेश्चन वन नाइन्टी थ्री, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सी एस ओ द्वारा फरवरी दो हज़ार बारह में अग्रिम अनुमान के अनुसार वर्तमान मूल्य के रूप में प्रति व्यक्ति आय दो हज़ार ग्यारह से बारह में चौदह दशमलव तीन प्रतिशत से बढ़कर साठ हज़ार नौ सौ बहत्तर रुपये रहने का अनुमान है। वर्ष दो हज़ार दस से ग्यारह में प्रति व्यक्ति आय कितनी दर्ज की गई थी? डी तिरपन हज़ार तीन सौ इकतीस रुपये। भारतीय भारत में राष्ट्रीय आय के आंकड़े जारी करने का कार्य केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सी एस ओ के द्वारा संपन्न होता है। फरवरी दो हज़ार बारह में वर्तमान मूल्य पर प्रति व्यक्ति आय में वर्ष दो हज़ार दस से ग्यारह में तिरपन हज़ार तीन सौ इकतीस रुपये से चौदह दशमलव तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई, जबकि मई दो हज़ार तेरह में जारी आंकड़ों के अनुसार वर्तमान मूल्य पर प्रति व्यक्ति आय वर्ष दो हज़ार बारह से तेरह के दौरान अड़सठ हज़ार पाँच सात सौ सत्तावन रुपये दर्ज की गई, जो वर्ष दो हज़ार ग्यारह से बारह के इकसठ हज़ार पाँच सौ चौंसठ रुपये से ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि दर्ज दर्शाती है। भारत में विश्व की कुल जनसंख्या का लगभग कितना है? सी छः अरब। यानी प्रश्नकाल के समय विश्व की जनसंख्या छः अरब थी। एक और इकतीस अक्टूबर दो हज़ार ग्यारह को यह सात अरब हो गई थी। विश्व की जनसंख्या समीप है डी छः बिलियन के। वर्ष इकतीस अक्टूबर दो हज़ार ग्यारह को विश्व की जनसंख्या कितनी आकलित की गई थी? सी सात अरब। इकतीस अक्टूबर दो हज़ार ग्यारह को संयुक्त राष्ट्र संघ के आकलन के अनुसार विश्व की जनसंख्या सात अरब हो गई। क्वेश्चन वन नाइन्टी सेवन, निम्नलिखित में कौन सा विश्व का सबसे घना आबादी वाला देश है? डी सिंगापुर। दिए गए विकल्पों में सिंगापुर सबसे अधिक घनी आबादी वाला देश है, जिसका घनत्व सात हज़ार तीन सौ एक व्यक्ति प्रति प्रति व्यक्ति व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। निम्न देशों में से किसका जन्म समय पर दीर्घायु दर उच्चतम है? वन नाइन्टी एट का डी श्रीलंका पचहत्तर दशमलव एक प्रतिशत। विश्व विकास रिपोर्ट दो हज़ार नौ के अनुसार जन्म के समय जीवन प्रत्याशा सर्वाधिक श्रीलंका की है, जबकि एस डी आर दो हज़ार तेरह के अनुसार भी पाकिस्तान, भारत, नेपाल एवं श्रीलंका की दीर्घायु कर क्रमशः पैंसठ दशमलव सात, पैंसठ दशमलव आठ और उनसठ दशमलव एक एवं पचहत्तर दशमलव एक है। वन नाइन्टी नाइन वह सिद्धांत जिसके अनुसार जनसंख्या गुणोत्तर श्रेणी में बढ़ती है जबकि आहार उत्पादन अंकगणितीय श्रेणी में बढ़ता है, यह निम्नलिखित में संबंधित है। ए माथलेस, सर थॉमस माथलेस ने वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में प्रकाशित पुस्तक An Essay on the Principle of Population में लिखा था कि जनसंख्या गुणोत्तर श्रेणी में बढ़ती है जबकि आहार उत्पादन अंकगणितीय श्रेणी में बढ़ता है। टू हंड्रेड भारतीय जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर दो हज़ार एक के आंकड़ों के अनुसार है बी एक दशमलव नौ प्रतिशत। वर्ष दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या का वार्षिक दर एक दशमलव नौ प्रतिशत थी। वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के संबंधित में वृद्धि एक दशमलव चौंसठ प्रतिशत है। दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स के लिंक से वहाँ से आप बुक्स परचेज कर सकते हैं और मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन भी कर सकते हैं। दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग।